सुबह का नाश्ता हो या फिर शाम की छोटी छोटी भूख या फिर बच्चों को टिफिन में देना हो, ये वाली रेसिपी बच्चे हो या बड़े सभी को पसंद आएगा। Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की ये सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो ज़रूर कर ले। तो चलिए सबसे पहले हमें एक बोल ले लेना है और एक बोल में हम डालेंगे दो कप गेहूं का आटा। अब यहाँ पर मैंने कप से लिया है, आप चाहे तो कोई भी कटोरी सेट कर लीजिए, उससे आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कप भर के गेहूं का आटा लिया है। अब इसमें हम नमक डालेंगे, नमक अपने स्वाद अनुसार ऐड कीजिएगा। इसी के साथ हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। जो बेसिक मसाले हैं जो हम रेगुलर यूज़ करते हैं वही मसाले लेने हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और मिर्ची यहाँ पे स्वाद अनुसार ऐड कीजिए। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी कलर वाली और जो कम तीखी वाली होती है एक छोटी चम्मच भर के ले लिया है। इसी के साथ इसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे, इससे हमारा जो नाश्ता है बहुत ही अच्छा क्रंची बनेगा। साथ में हम डाल देंगे एक चम्मच बेसन। तो यहाँ पर कच्चा ही बेसन लिया है, भून के नहीं लिया है। एक चम्मच ही डालना है दो कप गेहूं का आटे में। इन सारी चीज़ों को इसी तरीके से हमें सूखा मिक्स कर लेना है। और देखिए यहाँ पे ना आप थोड़ा सा घी भी ले सकते हैं, जैसे मैंने तेल लिया है उसकी जगह घी भी ले सकते हैं, बटर भी ले सकते हैं। तो जो आपको पसंद हो यहाँ पे ले सकते हैं। और सबसे अच्छा होगा कि आप इसमें तेल ही डालें, इससे अच्छा मोयन होता है। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी आपको थोड़ा थोड़ा डालना है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के टाइट आटा लगा के तैयार कर लेना है। जैसे हम रोटी और पराठा बनाते हैं ना उस तरीके से नहीं, उसे थोड़ा सा टाइट आटा लगा के हमें तैयार कर लेना है। तो देखिए मैंने आटा लगा के तैयार कर लिया है कुछ इस तरीके से। अब इसे हम ढक के थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि आटा थोड़ा सा सेट हो जाए। अब यहाँ पर एक बोल ले लिया है, इसमें डाल देंगे बेसन। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो से तीन चम्मच के करीब मैंने बेसन ले लिया है, भर के लिया है। और ये बेसन कच्चा है, इसको सेका नहीं है। आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, साथ में हम लाल मिर्ची डालेंगे आधी छोटी चम्मच। आप यहाँ पे तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। नमक थोड़ा कम डालेंगे क्योंकि आटे में हमने नमक लिया है, स्टफिंग बना रहे हैं तो मसाले और जो नमक है अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में मैंने आधी छोटी चम्मच कसूरी मेथी डाली है, मसल के डालिएगा। और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा लहसुन का पाउडर और थोड़ा सा अदरक का पाउडर। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिए, नहीं है तो बिना लहसुन प्याज के भी बना सकते हैं, मतलब बिना लहसुन और अदरक के पाउडर के भी बना सकते हैं। साथ में हम डाल देंगे इसमें चाट मसाला। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ सरसों का तेल। सरसों के तेल को एकदम अच्छा गर्म कर लेना है, एकदम अच्छे से धुआं आ जाए इतना गर्म कर लीजिए। देखिए इस तरीके से झाग आनी चाहिए। मैंने दो बड़े चम्मच भर के तेल लिया है। तेल आपको यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि तेल आपको थोड़ा सा ज़्यादा लेना है, एक पेस्ट बना के तैयार कर लेना है बेसन का। अब यहाँ पे बेसन बिल्कुल भी कच्चा नहीं लगेगा, जैसे कि हमने तेल को बहुत अच्छे से गर्म करके डाला है तो इतना ऑयल जब तेल गर्म हो तो बेसन अच्छे से भुन जाएगा, इसमें अच्छी खुशबू आएगी। आप एक बार करके देखिएगा, मसाले भी अच्छी तरीके से इसमें अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे। तो जो बेसन है बिल्कुल भी कच्चा नहीं लगेगा, ऐसा मत सोचिएगा। अगर आपको इस तरीके से कच्चा बेसन नहीं पसंद तो आप इसे थोड़ा सा भून के फिर ले लीजिए।
और देखिए इस तरीके से हमें एक घोल बना के तैयार कर लेना है। ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा थिक है, लेकिन पानी नहीं ऐड करना है, तेल से ही बनाना है और सरसों का तेल ही लीजिएगा, इससे अच्छा टेस्ट आएगा। और यहाँ पर देखिए आटा भी हमारा तैयार हो गया है। तो थोड़ा सा हम इसमें सूखा आटा लगा लेंगे और इसकी छोटी छोटी पेड़ियाँ बना के तैयार कर लेंगे इस तरीके से। और ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि इसे हम लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसे महीनों तक स्टोर करके रखिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। और बच्चे बड़े सभी को पसंद आता है। इसमें कोई ऐसी गुंजाइश नहीं कि बच्चों को पसंद नहीं आएगा तो बड़ों को पसंद नहीं आएगा, बिल्कुल भी नहीं। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन आप इसे स्टोर करके लंबे टाइम तक रख सकते हैं। अब यहाँ पर हमें इसे बेल लेना है। तो एक नॉर्मल सी रोटी जैसे हम बनाते हैं ना, वैसे ही हमें रोटी बेल लेना है। और सूखा आटा थोड़ा थोड़ा ही लगाइएगा, ज़्यादा नहीं लगाना है इस तरीके से। और इसे बेल के तैयार कर लेना है। और जो हमने स्टफिंग तैयार किया था वो इसके ऊपर हम लगा देंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने रोटी बेल ली है। यहाँ पर मोटा पतला कैसे भी आप रोटी बेल सकते हैं। उसके बाद जो हमने बेसन का घोल बना के तैयार किया था, हल्के हाथों से अच्छे से स्प्रेड करेंगे, चारों तरफ लगाएंगे और पतली लेयर में लगाएंगे। मोटी लेयर नहीं लगानी, आपको पतली लेयर लगानी है, तब जाके हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छा बनेगा, क्रंची बनेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। अब इस तरीके से हमें रोल कर लेना है। रोल करने के बाद थोड़ा सा इसे हम फैला लेंगे, बड़ा कर लेंगे और इसे रोल कर लेंगे इस तरीके से, जैसे हम लच्छा पराठा बनाने के लिए करते हैं ना, उसी तरीके से। अब सूखा आटा लगा के इसे हम पतला बेलेंगे। अब यहाँ पर आपको पतला बेल लेना है, मोटा नहीं बेलना है, एकदम पतला बेलना है। जितना पतला बेलेंगे उतना अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाते हुए इसे बेल लीजिएगा। अब ये बेल के तैयार हो गया है। अब इसे सेकेंगे। तो सेकने के लिए गरम तवे के ऊपर डाल देना है। तवे के ऊपर मैंने कुछ नहीं डाला है, बस तवा को गरम कर लिया है। जैसे हम रोटी बनाते हैं उसी तरीके से इसे हम एक तरफ से सेक लेंगे। फिर ये दूसरी तरफ से जब सिक जाएगा उसके बाद हम क्या करेंगे, एक कपड़ा ले लेंगे, कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, उसे इस तरीके से फोल्ड कर लीजिए और आपको दबाते हुए सेकना है। देखिए दबाते हुए सेकना, आंच एकदम कम रखिएगा। अगर आपके पास पराठा प्रेशर है, जो पराठा को दबा के सेकने वाला होता है, लकड़ी का एक टूल होता है, अगर वो आपके पास है तो उससे आप सेक सकते हैं। मेरे पास कपड़ा भी है और वो भी है, तो मैं दोनों से सेक के आपको दिखा दूँगी। तो यहाँ पर पहले मैं कपड़े से सेक रही हूँ और दबाते हुए सेकना है आपको एकदम क्रिस्प क्रंच होने तक। अभी देखिए जैसे दबाएंगे ना तो ये एकदम सॉफ्ट लगेगा, जैसे रोटी पराठा बनाते हैं ना उस तरीके से। तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा और उसके बाद जब थोड़ा सा क्रिस्प हो जाए उसके बाद हम इसके ऊपर तेल लगाएंगे। यहाँ पर आप तेल ही लगाइएगा, बटर घी भी लगा सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने बोला कि नाश्ते को लंबे टाइम तक स्टोर करके रखना है तो आप तेल ही लगा तो बहुत अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे हल्का हल्का ब्रश से आपको तेल लगाना है, ढेर सारा नहीं, हल्का हल्का ही लगाना है। और इस तरीके से जो हमारे पास पराठा प्रेशर है इसे हम दबाते हुए सेक लेंगे और इसे बहुत अच्छी तरीके से सेकता है। अगर आपके पास है तो ये ज़रूर यूज़ कीजिएगा, इससे हमारे हाथ भी नहीं जलते और अच्छी तरीके से ये जो है ना हमारा नाश्ता अच्छी तरीके से बन के तैयार भी होता है। इसी तरीके से सारे बना के तैयार कर लेना है और इसको सेकने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो अच्छे से आप आराम से इसे सेक सेक के तैयार कर लीजिए। और ये देखिए ढेर सारा जो हमारा नाश्ता बन के तैयार हो गया है। इससे पहले भी मैंने नाश्ते की रेसिपी शेयर की थी, वो सिर्फ मसाले वाला था। यहाँ पर मैंने स्टफ़ मसाला वाला खाकरे की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही एक प्यारा सा कमेंट करके बताइएगा कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी, अपने गांव, अपने शहर का नाम ज़रूर लिखिएगा, ताकि मुझे भी तो पता चले मेरी वीडियो आप लोग को पसंद आ रही है और कहाँ तक जा रही है। और ये देखिए नाश्ते की आवाज़ आप सुन सकते हैं, बहुत ही अच्छा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। परफेक्ट मेजरमेंट से इसी तरीके से बनेगा। आप फर्स्ट टाइम भी बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और ये मसाला खाखरा की रेसिपी आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपसे फिर मिलूंगी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank.